Hello friends, this is Siya, welcome back to the channel study lover Siya. So friends, आज के इस वीडियो में हम लोग देख रहे हैं the Hindu newspaper का एक छोटा सा आर्टिकल है जो कि Indian workers के बारे में है। वो वर्कर्स जो कि कतर में रह रहे हैं, तो उनकी क्या कंडीशन है उसी के बारे में हम लोग देखेंगे। तो जैसे कि अभी हम लोग देखे हैं जल्दी कि कतर ने सबसे पहला अपना रिएक्शन दिया है किस पे, बीजेपी के दो स्पोक्स पर्सन के द्वारा दिए गए प्रोफेट मोहम्मद पर टिप्पणी पे। तो इंडिया वर्कर्स को कैसे रखा जा रहा है कतर में, स्लेव्स की तरह, नौकरों की तरह उनके साथ ट्रीट किया जा रहा है, उनसे ट्रीट किया जा रहा है। ये कौन बताया है, BMS ने। BMS यानी भारतीय मजदूर संघ। अब भारतीय मजदूर संघ क्या है, सबसे पहले इसे हम लोग देख लेते हैं। भारतीय मजदूर संघ BMS एक ट्रेड यूनियन है जो कि इंडिया की है, और इसे इसके फाउंडर जो हैं दत्तोपंत ठेंगड़ी हैं, और इसे फाउंड किया गया था 23 जुलाई 1955 को, 23 जुलाई 1955 को इसे फाउंड किया गया था। और इसके जो मेम और इसकी हेडक्वार्टर क्या है, कहाँ पे है, इंडिया में है। और इसके जो मेंबर्स हैं वो 2002 का डेटा है ये, sixty two lakh fifteen thousand seven hundred ninety seven, बासठ लाख पंद्रह हज़ार सात सौ सत-, सात सौ सत्तानवे इसके मेंबर्स हैं। और इनका जो वर्क होता है, जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है, भारतीय मजदूर संघ, मजदूर से रिलेटेड ही इनका क्या होता है, वर्क होता है। तो अब हम लोग देखेंगे कि BMS ने इंडियन गवर्नमेंट से कहा है कि जो ये से स्लेव लेबर लाइक है Indian workers कतर में, उनके लिए कतर गवर्नमेंट के साथ कदम उठाना चाहिए इसके लिए, ठीक। और ये कब कहा गया है, ये जब जिनेवा में एक सौ दसवां Internationallabourconference हेल्ड किया जा रहा था तब कहा गया इसे BMS के द्वारा। और BMS ने ये भी बात कहा अपने स्टेटमेंट में कि जब से FIFAWorldCup की होस्टिंग कहाँ पे हुई, अ, कतर में हुई और क-, कतर इसका विजेता भी हुआ, तभी से Indian workers के साथ ऐसा बिहेव किया जा रहा है, ऐसा ट्रीट किया जा रहा है। और BMS ने कफाला सिस्टम का भी क्या किया, आलोचना की। अब कफाला सिस्टम क्या है, कफाला सिस्टम लेबर को मैनेज करने का काम करता है, और यही कफाला सिस्टम सीवियर ट्रॉमा का कारण भी है। सीवियर, अब इस सिस्टम में क्या क्या आता है देखते हैं। और ये जो सिस्टम है ये सिर्फ Indian workers के साथ ही नहीं ऐसा कर रहा, बल्कि जितने भी साउथ एशियन कंट्रीज़ के वर्कर्स कतर में रह रहे हैं सभी के साथ ये सिस्टम लागू है। तो ये इस सिस्टम में क्या क्या किया जा रहा है Indian workers या फिर साउथ एशियन वर्कर्स के साथ। तो सबसे पहले तो वर्कर्स के पासपोर्ट को सीज कर दिया जा रहा है, जिसके कारण से वर्कर्स मजबूर हो जा रहे हैं। इसके खिलाफ ना तो वो कंप्लेन कर सकते हैं किसी से और ना इसके खिलाफ आवाज़ उठा सकते हैं। उनकी जो लिविंग कंडीशन है वो बहुत ही बैड है, उनसे ओवर टाइम वर्क करवाया जा रहा है, वो सेक्सुअल अब्यूज़ के शिकार भी हो रहे हैं, और उनसे फोर्सिबली ऐसा काम करवाया जा रहा है जिस क्षेत्र में उनके पास ज़रा भी स्किल नहीं है। और तो और BMS ने बताया है कि दो हज़ार चौदह से, 2014 से कतर में इंडियन माइग्रेंट्स की जो डेथ हुई है वो 1611 है।
और ये डेथ बॉडी, जो डेड बॉडी होती है मरने के बाद, उनकी बॉडी को ले आना भी क्या होता है, हरकुलियन टास्क होता है, एक कठिन काम होता है, उनकी बॉडी को लोग नहीं ला सकते हैं। और ऐसे ही न जाने कितने नेपा नेपाल के वर्कर्स कतर में मारे जा रहे हैं। और चार और पाँच मई को इंडिया और कतर में डिस्कशन हुआ था इन्हीं लेबर्स के प्रोटेक्शन राइट्स को लेकर के। तब कतर ने Indian workers के प्रोटेक्शन राइट्स और उनके प्रमोशन और उनके वर्क्स को लेकर के प्रशंसा की थी। बट बट ये बिल्कुल अपोजिट है वहाँ की रियलिटी से। और ये डिस्कशन हुआ था seventh joint working group meeting में, तो ग्रुप में हुआ था जो कि न्यू दिल्ली में इसे हेल्ड किया गया था। आ, ये किससे रिलेटेड था? जो कतर में रह रहे रह रहे हैं Indian workers हैं, उनकी मैन पावर और डेवलपमेंट से रिलेटेड। और इंडियन वर्कर की संख्या की बात करें तो इंडियन वर्कर कतर में सात लाख हैं। तो यही संख्या है इंडियन वर्कर की जो कि प्रेजेंट टाइम में रह रहे हैं और वहाँ पे वर्क कर रहे हैं। तो I hope कि आपको समझ में आया होगा। Thanks for watching this video. Please like and subscribe this channel. Thank you.